हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आई हूँ आपके लिए एक नई वीडियो लेकर। आज हम अपनी वीडियो में Distribution of Cash Crops के बारे में डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले आप लोग मेरी वीडियोस को, आप लोग मेरी वीडियोस को शेयर और लाइक कीजिए और मेरे चैनल्स को सब, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमने पिछली वीडियो के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फूड क्रॉप्स पढ़ा था और आज हम Distribution of Cash Crops पढ़ेंगे। तो नाउ लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने हमारी जो टॉपिक चल रहा है वो हमारा फूड, हमारा जो टॉपिक है वो क्रॉप प्रोडक्शन का चल रहा है। तो जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था, जो क्रॉप प्रोडक्शन होती है, क्रॉप्स हैं, वो उसके टू टाइप्स की क्रॉप्स को प्रोड्यूस किया जाता है हमारे भारत के अंदर। तो उसमें कौन कौन सी आती हैं, फूड क्रॉप्स आती हैं और कैश क्रॉप्स। तो हमने जो लास्ट वीडियो थी, हम हमारी जो इसकी पीछे पहली, इससे पहले जो वीडियो थी उसके अंदर हमने फूड क्रॉप्स के डिस्ट्रीब्यूशन को पढ़ा था। आज हम इसका सेकंड पार्ट कर रहे हैं, तो इसके अंदर हम Distribution of Cash Crops पढ़ेंगे। तो आप हमेशा की तरह मेरी बाकी वीडियोस की तरह आप इसके ऊपर नेम डाल दीजिए। तो इसके ऊपर लिख लीजिए आप लोग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ Cash Crops. आज हम कैश क्रॉप्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, जो कैश क्रॉप्स होती हैं उसमें कौन कौन सी क्रॉप्स आती हैं, उसके अंदर मेन आती हैं cotton, sugar cane, jute, coconut, rubber, तंबाकू, कॉफी, टी। ये सारी किसमें आती है, ये सारी मेजर कैश क्रॉप्स हैं जिनका हमारे भारत के अंदर प्रोडक्शन किया जाता है। तो हम आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, हम इसके अंदर वन बाय वन एक एक टॉपिक को क्लियर करते चलेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम अपना स्टार्ट करते हैं। तो जैसे हमने लास्ट वीडियो में किया था, आप इसके अंदर कोई भी अपनी मर्जी से कोई भी कलर यूज कर सकते हो, कोई भी सिंबल आप इसके अंदर यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम कॉटन के बारे में डिस्कस करते हैं। तो देखिए, जो कॉटन है वह, वह भी क्या है, एक बहुत मेन मेजर कैश क्रॉप है। तो कॉटन हमारे भारत के अंदर कॉटन कौन कौन से स्टेट्स में है, तो सबसे पहले है गुजरात। आप इसके लिए कोई भी सिंबल ले लीजिए, मैं इसके लिए राउंड राउंड ले रही हूँ। तो गुजरात में आप कहीं कहीं पर देखिए इस टाइप से आप इसको दिखा दीजिए, क्योंकि ज़्यादा नहीं दिखाने हैं आपको, इसमें तीन चार सिंबल्स ही दिखाने हैं, क्योंकि इसके अंदर एक ही स्टेट के अंदर बहुत सारी क्रॉप्स को ग्रो किया जाता है। तो हम मैंने ये थ्री डॉट्स इसमें दिखा दिए हैं, आप इसको डॉट से दिखा दीजिए। आपको जो सिंबल इजी लगे, जो अच्छा लगे, आप उस सिंबल को यूज कर सकते हैं। गुजरात, फिर आता है मध्य प्रदेश। तो देखिए ये मध्य प्रदेश है, तो इसके अंदर मध्य प्रदेश में दिखा दीजिए। आप इसकी बाउंड्री करना चाहो तो बाउंड्री कर लीजिए। ये पूरा गुजरात, ओके, ये है पूरा मध्य प्रदेश।
अगर आपको इजीली आपको सारे स्टेट्स की लोकेशन लर्न है तो आपको करने की ज़रूरत नहीं है। ये है मध्य प्रदेश हो गया। आगे नेक्स्ट आता है महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र की भी आप देखिए बाउंड्री कर लीजिए ग्रीन कलर से ही। और ये ध्यान रखिएगा कि एक क्रॉप के लिए आपको एक ही कलर यूज़ करना है ताकि आपको लर्निंग में प्रॉब्लम ना आए। तो इसके अंदर भी आप कहीं कहीं पर डॉट से शो कर दीजिए। ओके, नेक्स्ट हमारा आता है पंजाब। पंजाब में भी देखिए ये है हमारा पंजाब। तो पंजाब के अंदर भी आप डॉट से शो कर दीजिए। पंजाब में कॉटन को ग्रो किया जाता है और एक तमिलनाडु। तो जो मेन मेन है मैं वही बता रही हूँ आप लोगों को, ये तमिलनाडु को आप इसमें दिखा दीजिए। वैसे तो देखिए और भी कई स्टेट्स हैं जिसके अंदर कॉटन को ग्रो किया जाता है, लेकिन मेन स्टेट्स यही हैं। तो तमिलनाडु में आप कॉटन दिखा दीजिए। ओके, अब हैंड टू हैंड आप देखिए इसके अंदर इसकी की बनाते चलिए। तो हमने डॉट से किसको शो किया है? डॉट से हमने कॉटन को शो किया है ताकि आपको लर्निंग में प्रॉब्लम ना आए। ओके, नेक्स्ट अब हम लेते हैं, नेक्स्ट हमारी जो क्रॉप है, नेक्स्ट हमारी आती है शुगर केन। शुगर केन होती है गन्ना। तो देखिए जो यूपी है, उत्तर प्रदेश, आप सभी को पता है उत्तर प्रदेश शुगर केन का सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। तो देखिए इसके अंदर जो ये पूरा यूपी है, बहुत बड़ा स्टेट है उत्तर प्रदेश। इसके अंदर हम उसके लिए ऐसे लंबे डॉट, लंबे डंडे के रूप में ले रहे हैं क्योंकि जो शुगर केन होता है वो लंबे उसमें होता है। ओके, आगे देखिए शुगर केन के लिए मेन तो आपको उत्तर प्रदेश है, उत्तर, पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर। इसके अलावा महाराष्ट्र, ये महाराष्ट्र में कहीं कहीं आप दिखा दीजिए लंबे डंडे से। ओके, नेक्स्ट हमारा आता है मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में भी दिखा दीजिए। बिहार, बिहार की बाउंड्री ब्राउन से ही कर लीजिए। ये हमारा बिहार, इसमें भी शुगर केन ग्रो होता है। तमिलनाडु, तमिलनाडु में दिखा दीजिए। और पंजाब, पंजाब में भी एक दो डंड दिखा दीजिए। ओके, अब देखिए हमने शुगर केन के लिए हमने ऐसे लंबे लंबे डंडे को यूज किया है, तो आप इस लिख दीजिए शुगर केन। ओके, नेक्स्ट अब हम लेते हैं, नेक्स्ट हमारी आती है जूट। अब जूट देखिए, जूट कौन कौन से स्टेट्स के अंदर है। तो जूट है, जूट से क्या होता है, जैसे जो बैग्स बनाए जाते हैं, कारपेट्स बनाए जाते हैं, रोप्स, रस्सियां बनाई जाती हैं, तो उसके लिए जूट को यूज किया जाता है। तो जूट, जूट के लिए देखिए जो जूट है हमारे इंडिया के अंदर वेस्ट बंगाल, ये वाला है पूरा वेस्ट बंगाल। तो देखिए इसके अंदर आप वेस्ट बंगाल के अंदर दिखा दीजिए, पूरा ही वेस्ट बंगाल है ये। ओके, वेस्ट बंगाल के अंदर आप जूट के लिए आप कोई भी सिंबल ले लीजिए। तो मैं इसके लिए रेक्टेंगल ले रही हूँ। ओके, सॉरी ट्रायंगल बनाए हैं मैंने ये। जूट के लिए मैंने ट्रायंगल यूज किए हैं। आगे देखिए जो जूट है वो हमारे वेस्ट बंगाल, आसाम, ये वाला है पूरा आसाम। यहाँ पर भी आप ट्रायंगल बना दीजिए। इसके अलावा बिहार, उड़ीसा, बिहार के अंदर भी आप दिखा दीजिए, और उड़ीसा, ये वाला स्टेट है उड़ीसा, इसके अंदर भी आप ट्रायंगल से शो कर दीजिए। ओके, तो अब इसके लिए हमने ट्रायंगल्स यूज किए हैं, तो आप यहाँ पर की में बना दीजिए ट्रायंगल्स और इधर लिख दीजिए जूट। ओके, अब हम नेक्स्ट करते हैं कोकोनट। अब देखिए जो कोकोनट नारियल है, नारियल क्या है, मोस्टली कोस्टल एरियाज के पास पाया जाता है। तो जो कोस्टल एरियाज हैं उसके अंदर जो कॉटन है कोस्टल एरियाज के पास ही ग्रो किया जाता है उसे। तो इसके अंदर देखिए जो कोस्टल एरियाज है उसमें महाराष्ट्र आता है, कर्नाटका आता है, तो आप इसके अंदर शो कर दीजिए। इसके लिए मैं ये स्क्वेयर बना रही हूँ, तो आप ये इस तरीके से स्क्वेयर दिखा दीजिए। केरला में भी दिखा दीजिए, कोस्टल एरिया में तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश। ओके, ये कोस्टल एरियाज के अंदर ही ग्रो होता है। इसके लिए लिख दीजिए हमने कोकोनट के लिए हमने स्क्वेयर यूज किया है। ये हो गया हमारा कोकोनट। ओके, अब आता है नेक्स्ट आता है हमारा रबड़। तो देखिए जो रबड़ है, रबड़ है वो भी मेन क्या है, कोस्टल एरियाज में ही ग्रो होता है। तो रबड़ भी कहाँ पर, रबड़ केरला में, केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका, अंडमान निकोबार, ये एक न्यू इसमें आया है, अंडमान निकोबार में करना है आपको ये। तो देखिए इसके लिए हम रबड़ के लिए आप कोई भी सिंबल यूज कर लीजिए। तो मैं इसके लिए प्लस के सिंबल यूज कर रही हूँ। ओके, पहले आप की में ही बना दीजिए, इस टाइप से प्लस के सिंबल यूज किए मैंने रबड़ के लिए।
ओके तो यहाँ पर ये कहीं कहीं पर आप जैसे केरला में दिखा दीजिए, जितने भी कोस्टल एरियाज हैं इसमें दिखा दीजिए, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और अंडमान निकोबार। तो इसके अंदर भी आप ये प्लस के सिंबल बना दीजिए। ये है हमारी अंडमान निकोबार, तो ये अंडमान निकोबार में भी आप प्लस के सिंबल से इसे शो कर दीजिए। ओके, नेक्स्ट हमारा आता है तंबाकू। तो तंबाकू के लिए देखिए, तंबाकू को जो तंबाकू है वो देखिए गुजरात, इसके लिए मैं माइनस का साइन यूज कर रही हूँ। ओके, इस टाइप से देखिए गुजरात, मैं हर स्टेट में एक एक जगह ही दिखा रही हूँ ताकि आपको दिक्कत ना आए। उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल और आसाम, इसके अंदर माइनस के सिंबल से शो किया है हमने ये। यहाँ पर ये की बना लीजिए, माइनस से हमने क्या शो किया है, तंबाकू, ये है तंबाकू। ओके, नेक्स्ट हमारी आती है कॉफी। कॉफी देखिए, कॉफी मेन हमारी कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु, तीन स्टेट्स के अंदर ही सबसे ज्यादा ग्रो, ग्रो की जाती है कॉफी। तो कॉफी के लिए कर्नाटका, ये है हमारा कर्नाटका, इसके अंदर आप इसके लिए देखिए हम कॉफी के लिए स्टार का सिंबल यूज कर रही हूँ, आप अपनी मर्जी से कोई भी सिंबल यूज कर सकते हैं। तो जो कॉफी है वो कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु। तो देखिए कर्नाटका में आप स्टार बना दीजिए, कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु। ओके, तो मोस्टली तो देखो हर स्टेट के अंदर ही ग्रो होती हैं। यहाँ पर लिख लीजिए नीचे, ये देखिए नीचे स्पेस है इसमें, इसमें लिख लीजिए जो हमने स्टार बनाया है वो किसके लिए है, कॉफी। ओके, इसके बाद लास्ट हमारी आती है टी, चाय। अब चाय के लिए देखिए, पहले आप सिंबल ही बना दीजिए। देखिए चाय के लिए मैं ये लीव्स टाइप में बना रही हूँ, पत्ती टाइप में बना रही हूँ।
इस टाइप से पत्ती टाइप में बनाया ये है चाय। चाय की जो पत्तियाँ बनाई हैं तो वो दिखा दीजिए आप। जो चाय है वो सबसे ज़्यादा आसाम, वेस्ट बंगाल और नीलगिरी की पहाड़ियाँ, जो नीलगिरी की पहाड़ियाँ वो आप सभी को पता है तमिलनाडु में है। तो हम इसको आसाम में, पूरा आसाम आसाम के अंदर तो देखिए सबसे फ़ेमस चाय है आसाम के अंदर तो। ये इसकी लीव्स बना दी है मैंने, लीव्स की शेप में बनाई है ये, ओके। या आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी सिंबल इसको दे सकते हो। ये पूरा आसाम, वेस्ट बंगाल वेस्ट बंगाल में भी चाय का प्रोडक्शन होता है। और नीलगिरी हिल्स तो जो नीलगिरी की पहाड़ी है वो तमिलनाडु में है तो तमिलनाडु में भी आप ये लीव्स की शेप शेप में दिखा दीजिए। देखिए, जो Cash Crops होती हैं बहुत ज़्यादा होती हैं, इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आपको मैंने इसलिए अलग अलग सिंबल से इसे शो किया है। तो देखिए, ये मैप कंप्लीट हो गया है। मैं इसको स्टार्टिंग से दिखा रही हूँ, इसको देख लीजिए आप लोग ध्यान से। ये हमारा मैप पूरा कंप्लीट हो गया। ये हमने सारी चीज़ें इसमें शो की हैं। ओके, इसको देखिए और इसको अच्छे तरीके से इसे बनाइए। तो ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया है। तो हमारा टॉपिक चल रहा था क्रॉप प्रोडक्शन का, उसके अंदर हमारे दो पार्ट थे। ये हमारी सेकंड वीडियो है आज। इसका पार्ट वन मैं पहले आपको पहले बना चुकी हूँ। तो जो पार्ट वन था वो फ़ूड क्रॉप्स का था और जो आज इसका पार्ट टू है वो कैश क्रॉप का है। और मैं आगे आपके लिए इसी तरीके से और अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आऊँगी। Okay, thank you.